Hello everyone, welcome to our channel MCBMcb. Friends, आज हम क्रोशा कुचू design को नॉर्मल नीडल से बनाएंगे बहुत ही इजी मेथड के साथ। फ्रेंड्स, ये बेसिक design है, इसे आप लाइट वेट साड़ीज़ और दुपट्टा पे भी बना सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने 6 स्ट्रैंड्स ऑफ Silkthread ले लिया है। सेकेंड हमने 10 स्ट्रैंड्स ऑफ Silkthread ले लिया है। ये सेकेंड लाइन का थ्रेड है और ये फर्स्ट लाइन का थ्रेड है। सो हमें इनमें से थोड़ा सा डिफरेंस रखना है। देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा design बना लिया है, बहुत ही स्टिफ एंड नीट design आया है। और इसके ऊपर पिंक कलर के थ्रेड से वर्क करना है। फ्रेंड्स, स्टार्टिंग में हमने सपोज हमने यहाँ से स्टार्ट किया है और इस थ्रेड को बैक साइड से पास करते हुए एक नॉट बना लिया है। नेक्स्ट हमें 1 फिंगर का स्पेसिंग लेना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें छोटा सा आर्च बनाना है, सो थोड़ा सा डिस्टेंस लिया है, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। नेक्स्ट हमें इस थ्रेड को नीडल के ऊपर इस तरीके से एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है और इस थ्रेड को नीटली पकड़ते हुए इन Silkthread को हमें स्लोली पास कर लेना है। इस तरीके से पास करते हुए यहाँ पे हमें थोड़ा सा लूज़ इस तरीके से आर्च यू शेप में लाना है। सो हमें इस थ्रेड को थोड़ा सा लूज़ रखते हुए एक नॉट बनाना है। अच्छे से एक बार फिर से देख सकते हैं, इस थ्रेड को हमें थोड़ा सा थ्रेड लूज़ पकड़ते हुए एक टाइट नॉट बनाना है। फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे बहुत ही टाइट नॉट बनाना है। उसके बाद नीडल को हमें इस साइड लेना है। ये जो फर्स्ट वाला थ्रेड है, यहाँ पे इस थ्रेड में से हमें नीडल को पास कर लेना है। उसके बाद इस थ्रेड को नीट पकड़ते हुए नीडल में से इस थ्रेड को हमें क्लॉकवाइज घुमा लेना है। और अब नेक्स्ट हमें इन Silkthread को स्लोली पास करते हुए एक नॉट बनाना है। जैसा फर्स्ट हमने थोड़ा सा लूज थ्रेड लिया हुआ है, उसी तरीके से नेक्स्ट सेकेंड वाला थ्रेड भी हमें थोड़ा सा लूज ही रखना है और एक टाइट नॉट बनाना है। दोनों इक्वल आने हैं। उसके बाद फिंगर में धागा टाइट पकड़ते हुए इन दोनों थ्रेड्स में से एट ए टाइम नीडल को पास करते हुए चेन स्टिच वर्क करना है। देख सकते हैं, फिर से हमें इन दोनों थ्रेड्स में से नीडल को एट ए टाइम पास करते हुए चेन स्टिच वर्क करना है। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे इसे चेन स्टिच कह सकते हैं या फिर सिंगल नॉट्स भी कह सकते हैं। फ्रेंड्स, ये जो थ्रेड है कम्प्लीटली इसमें नॉट्स बनाते हुए फिल कर लेना है। बनाते वक्त ये कम या ज़्यादा भी हो सकते हैं। जितने फर्स्ट आर्च में नॉट्स बनाए हैं उतने ही नॉट्स हमें एवरी आर्च में बनाने हैं। इस तरीके से ये आर्च बहुत ही नीट आएगा। फ्रेंड्स, इन सभी sareekuchu Materials को आप Kavitha Enterprises से मंगवा सकते हैं, जहाँ से मैंने मंगवाया है। शॉप का ADRESS, कॉन्टैक्ट नंबर, डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। Cash on delivery also prepaid भी अवेलेबल है।
अब लास्ट में हमें ये जो थ्रेड है इसमें से नीडल को पास करते हुए एक नॉट बनाना है। फ्रेंड्स, ये आर्च कंप्लीट हो गया है। फर्स्ट वाले आर्च में हमने एट नॉट्स बनाए थे, सो सेकेंड वाले में भी हमने एट नॉट्स बनाए हैं और आर्च को कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट हमें ये जो थ्रेड है इस थ्रेड में से नीडल को पास करते हुए एक और नॉट बनाना है। इस तरीके से ये आर्च कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट हमें ये जो थ्रेड है इसके थोड़ी सी डिस्टेंस पे, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही डिस्टेंस लेना है। यहाँ से नीडल को पास करते हुए इस थ्रेड को हमें फ्रंट साइड लेना है। इन्हें नीट करते हुए एंटी क्लॉकवाइज इस थ्रेड को नीडल पे घुमाते हुए स्लोली इन थ्रेड्स को हमें पास कर लेना है। ये एक नॉट बन जाएगा। नेक्स्ट हमें नेक्स्ट हमें इस नॉट के नज़दीक ही इसी तरीके से इस नीडल के ऊपर एंटी क्लॉकवाइज थ्रेड को घुमाते हुए एक एक नॉट बनाना है। फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें टोटल फाइव नॉट्स बनाने हैं। आप यहाँ पे सेवन नॉट्स भी बना सकते हैं। सेवन नॉट्स पे थोड़ा सा डिस्टेंस आएगा। मैंने फाइव नॉट्स बनाए हैं और दोनों आर्च के सेंटर में एक एक टैसल आएगा। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे without tassels only arch design बनाना चाहते हैं तो हमें यहाँ पे ओनली थ्री नॉट्स बनाते हुए नेक्स्ट आर्च के लिए कंटिन्यू करना है। देख सकते हैं इस तरीके से नीटली हमें एंटी क्लॉकवाइज थ्रेड को घुमाते हुए टोटल फाइव नॉट्स बना लिए हैं। फर्स्ट में भी हमने फाइव नॉट्स, उसके बाद आर्च, नेक्स्ट हमने फाइव नॉट्स बना लिए हैं। और अब नेक्स्ट हमें यहाँ पे आर्च बनाना है। आर्च के लिए वन फिंगर का स्पेसिंग देते हुए यहाँ से हमें थ्रेड्स को इस नीडल को पास करते हुए इन सभी Silkthread को नीट करते हुए एंटी क्लॉकवाइज इस नीडल के ऊपर थ्रेड को घुमा लेना है। और यहाँ पे स्लोली इन थ्रेड्स को पास करते हुए इस थ्रेड को थोड़ा सा लूज़ रखते हुए एक टाइट नॉट बनाना है। इससे ये आर्च यू शेप में आ जाएगा। फ्रेंड्स, नेक्स्ट हमें इस थ्रेड को इस साइड लेना है और ये आर्च का ये जो फर्स्ट वाला नॉट है इस नॉट में से हमें नीडल को पास कर लेना है। सिर्फ इन थ्रेड्स में से हमें नीडल को स्लोली पास कर लेना है। उसके बाद इन सभी Silkthread को नीट करते हुए इस नीडल के ऊपर क्लॉकवाइज इस थ्रेड को हमें घुमा लेना है और यहाँ पे इन थ्रेड्स को जो पहले वाला थ्रेड है इस तरीके से थोड़ा सा लूज़ रखते हुए एक टाइट नॉट बनाना है। नेक्स्ट हमें ये जो दोनों थ्रेड्स हैं इनमें से एट ए टाइम नीडल को पास करते हुए एक एक नॉट्स बनाने हैं। इस तरीके से हमें कम्प्लीटली इस थ्रेड के ऊपर नॉट्स बनाते हुए आर्च को फिल कर लेना है और यहाँ पे एक नॉट बनाना है। फ्रेंड्स, फर्स्ट लाइन कंप्लीट हो गया है और बैक साइड भी हमने यहाँ पे एक दो नॉट लगाते हुए फैब्रिक ग्लू से इस थ्रेड को पेस्ट कर लिया है। सेकेंड हमने six strands of Silkthread लेके एक नॉट डाल लिया है। डबल होके ये twelve strands of Silkthread बन गया है। ये हमें टेन स्ट्रैंड लिया है और ये six strands of Silkthread लिया है।
नेक्स्ट हमें जहाँ से वर्क को स्टार्ट किया है उसके बिल्कुल नज़दीक से बिना गैप छोड़े यहाँ से हमें इस पिंक कलर थ्रेड को पास कर लेना है। इन Silkthread को नीट करते हुए फिंगर में धागा टाइट पकड़ते हुए ये जो फर्स्ट वाला नॉट है इसमें से नीडल को पास करके हमें एक नॉट बनाना है। सेकेंड लाइन यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हैं स्लोली इन सभी Silkthread को नीट करते हुए हमें एक नॉट बनाना है। नेक्स्ट हमें सेकेंड वाले नॉट में से नीडल को पास करते हुए एक और नॉट बनाना है। देख सकते हैं इन Silkthread को हमें एवरी टाइम नीट करते हुए नॉट्स बनाने हैं। फ्रेंड्स, नॉर्मल नीडल से crochet kuchu design, grand bridal designs और भी बनाए हुए हैं। उनमें से जो लेटेस्ट है उनका लिंक ऊपर आई बटन में दे दिया है। आप आई बटन पे क्लिक कीजिए, वो वीडियोस आपको इजीली मिल जाएंगे। फ्रेंड्स, आप इसी तरह से आर्च को कंटिन्यू कर सकते हैं या फिर इसमें बीड्स भी ऐड कर सकते हैं। एवरी टाइम हमें इन Silkthread को नीट करते हुए नॉट्स बनाना है। देख सकते हैं यहाँ पे आप यहाँ पे सबसे स्मॉल साइज़ के गोल्डन बीड्स या फिर पर्ल्स भी यूज़ कर सकते हैं। जहाँ पे हमने तीन नॉट्स बना लिए हैं उसी तरीके से कंटिन्यूस नॉट्स भी बना सकते हैं। हमने यहाँ पे दो बीड्स ऐड किए हैं, स्मॉल से भी थोड़ा सा बिग साइज़ टू एम एम का गोल्डन बीड और उसके बाद सबसे स्मॉल साइज़ का गोल्डन बीड। इस तरीके से हमने दो बीड्स ऐड किए हैं। नेक्स्ट हमें इन सभी Silkthread को नीट करते हुए फिंगर में धागा टाइट पकड़ते इस स्मॉल साइज़ के बीड को छोड़ के इस बीड में से हमें नीडल को दोबारा से पास कर लेना है और स्लोली इन दोनों बीड्स को हमें नीटली सेट कर लेना है। बहुत ही स्टिफ एंड नीट design है, सो ये बीड्स भी नीटली सेट हो जाएंगे इस तरीके से। नेक्स्ट हमें फिंगर में धागा फोल्ड करते हुए नेक्स्ट वाले नॉट में से नीडल को पास करके नॉट्स बनाने हैं। देख सकते हैं सेकेंड लाइन में हमने स्टार्टिंग में चार नॉट्स बनाए हैं, उसके बाद दो बीड्स ऐड किए हैं। नेक्स्ट हमें इसी तरीके से चार और नॉट्स बनाने हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने दो कलर के Silkthread यूज़ किए हैं। आप यहाँ पे इनके बदले में सिंगल कलर के भी थ्रेड्स को यूज़ करते हुए इस design को बना सकते हैं। बस हमें स्टार्टिंग वाला आर्च जो है, जो ग्रीन कलर का थ्रेड है, वो थोड़ा सा थिक लेना है। यहाँ पे हमने ten strands of Silkthread लिया है ग्रीन कलर का, जो डबल होके twenty strands of Silkthread होगा। सेकेंड लाइन में हमने six strands of Silkthread लिया है, जो डबल होके twelve strands of Silkthread बन जाएगा। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं आर्च पे हमने सेकेंड लाइन कम्प्लीटली नॉट्स बना लिए हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल सा स्टिफ एंड नीट design आया है। कुछ different and new type try किया है मुझे। नेक्स्ट हमें सेकेंड वाले थ्रेड्स में से नीडल को पास करते हुए क्लॉकवाइज इस थ्रेड को घुमाते हुए एक नॉट बनाना है। अच्छे से एक टाइट नॉट बनाएंगे। tassels बनाने के लिए हमें यहाँ पे स्पेस बनाना है। नेक्स्ट हमें एक नॉट स्किप करते हुए नेक्स्ट वाले नॉट में से इसमें से हमें नीडल को पास करते हुए इस थ्रेड को हमें एंटी क्लॉकवाइज इस तरीके से घुमाते हुए एक नॉट बनाना है। यहाँ पे टसल आएगा। tassels के लिए एक हमने स्पेस बना लिया है। नेक्स्ट हमें सेकेंड वाला आर्च जो है इस थ्रेड में से यहाँ से नीडल को हमें पास करते हुए एक नॉट बनाना है। उसके बाद नेक्स्ट वाले नॉट में से नीडल को पास करते हुए एक और नॉट बनाना है। एवरी टाइम हमें इन Silkthread को नीट करते हुए नॉट्स बनाने हैं। यहाँ पे हमें चार नॉट्स बनाने के बाद दो बीड्स ऐड करने हैं। उसके बाद फिर से चार नॉट्स बनाते हुए सेकेंड वाले आर्च को कंप्लीट कर लेना है। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे दो नॉट्स बना लिए हैं। इसी तरीके से हमें कंटिन्यू करना है। फ्रेंड्स, वर्क हमने थोड़ा सा बना लिया है। देख सकते हैं design कुछ इस तरीके से आएगा। बहुत ही नीट design है। और ये जो थ्रेड है, इस थ्रेड के बिल्कुल नज़दीक से ही इस थ्रेड को हमें बैक साइड पास कर लेना है। जैसे स्टार्टिंग में आया है उसी तरीके से एंडिंग में भी बनाना है। पल्लू को टर्न करते हुए बैक साइड यहाँ पे एक दो नॉट्स बनाते हुए एक्स्ट्रा इस थ्रेड को हमें कट कर लेना है और बाकी जो थ्रेड्स है उसे फैब्रिक ग्लू से पेस्ट करते हुए बैक साइड स्टिक कर लेना है। दो नॉट्स बनाने के बाद एक्स्ट्रा इस थ्रेड को हम यहाँ पे इस तरीके से नीडल को थोड़ा सा पास कर लेते हुए एक्स्ट्रा थ्रेड को हम कट कर लेंगे और बाकी इन थ्रेड्स को हमें फैब्रिक ग्लू से बैक साइड पेस्ट कर लेना है। देख सकते हैं बहुत ही ब्यूटीफुल नीट design है। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे विथ बीड्स विदाउट बीड्स भी इस design को बना सकते हैं। नेक्स्ट हमें यहाँ पे जो हमने थोड़ा सा स्पेस बनाया है 70 स्ट्रैंड्स ऑफ Silkthread लेते हुए tassels बनाना है। tassels बनाते हुए वर्क को कंप्लीट कर लेना है। फ्रेंड्स, design कंप्लीट हो गया है। स्टार्टिंग में और एंडिंग में भी आप tassels बना सकते हैं। कुछ different and new type try किया है, मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा। बाकी आप बताएं आपको ये design कैसा लगा। चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल पे क्लिक कीजिएगा। इसी तरह के इन वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। इस design को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching, see you soon.